सुप्रभात दोस्तों, मैं शमिता आज आप लोगों के लिए एक छोटी सी अनुवादित कहानी लेके आ गई हूँ। इस कहानी का जो लेखक हैं, आप लोग शायद इनको, इनके नाम से कितना जानते हो आ, मुझे कोई आइडिया नहीं है सही मा, मायने में। लेकिन शायद इनके पुत्र के कारनामों से इन उनके अचीवमेंट से आप लोग शायद परिचित हो सत्यजीत रे। तो मैं सत्यजीत रे की पिताजी सत्यजीत रे का जो पिताजी हैं सुकुमार राय तो मैं उनकी लिखित एक कहानी को आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ हिंदी में। आप लोग ये सोच सकते हो कि ये तब कितनी पुरानी है, लेकिन बांग्ला में, पश्चिम बंगो में ज़्यादातर बच्चों का एटलीस्ट हमारे जनरेशन में या हमारे थो के हम, हमसे छः सात साल बाद के भी जो जनरेशन्स हैं, उनके जो इनिशिएशन हुआ है साहित्य के साथ तो वो ज़्यादातर बच्चों के जो इंटरेक्शन शुरू होता था या होता हुआ है वैसे आज भी इनिशियल इनिशिएशन अगर होता है साहित्य के साथ तो वो सुकुमार राय इनकी लिखित बच्चों के लिए जो सारे कहानियाँ हैं छोटे छोटे कविताएँ हैं राइम्स हैं, उन सबसे होता है। ज़्यादातर इनके साहित्य को जाना जाता है नॉनसेंस नॉनसेंस जॉनर के के साहित्य के हिसाब से। लेकिन जितना भी नॉनसेंस बोला जाए, लेकिन उनकी कहानियों में, उनके सृष्टियों में कहीं ना कहीं एक बहुत ही निर्भीक, एक वास्तव का चर रूप चित्रायन हम लोग हमेशा देखते हैं। तो मैं अपने छोटे से सीमित से जो कैपेबिलिटी है हिंदी में, उससे ही मैं इनको मैं ट्रांसलेट करते हुए आप लोगों को सुनाना चाहती हूँ, क्योंकि आ, वही है, एक छोटी सी गुड़िया है जिसके रिक्वेस्ट से ही मैं ये बाइलिंगुअल मेरी जो चैनल है, जो बांग्ला की चैनल है, बांग्ला भाषा की, तो उसको मैं बाइलिंगुअल में ट्रांसफॉर्म करने की कोशिश कर रही हूँ। तो ये कहानी है, बहुत ही छोटी सी कहानी है, इसका नाम है Ashilakkhan PANDIT। Ashilakkhan मतलब क्या है? चलिए पहले इसको हम आ, इसको हिंदी जैसे प्रोनाउंस करने की एक बार कोशिश करते हैं, क्योंकि ये जो दो शब्द हैं ये पूरा पूरा संस्कृत शब्द है, तत्सम शब्द है, तो आशा करूँगी कि हमें वैसे ही समझ में आ जाएगा। Ashilakkhan PANDIT मतलब जो तलवार के लक्षणों को चेक करता है, उनको जांचता है, तो ऐसा एक दिग्गज। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। Ashilakkhan PANDIT, अशी मतलब तलवार, तो Ashilakkhan PANDIT लेखक हैं Sukumar Ray। राजा के राजसभा में बड़े बड़े तनखे वाले, मोटे मोटे तनखे वाले बहुत सारे राजकर्मचारियां थे, है ना। लेकिन उन सब में से सारे लोग जो बहुत काम वाले थे, काम के थे, वैसा नहीं है। सिर्फ दो चार जन ही थे जो लोग सच्ची में मेहनत से काम करते थे, और बाकी सारे लोग क्या करते थे, बैठ बैठ के ही अपना तनख्वाह लेके जाते थे। अब जो लोग ऐसे बुद्धू बना के अपना काम चलाते थे, उनमें से एक थे Ashilakkhan PANDIT, जो राजा के सामने आके एक दिन बोले कि वो अशी लक्षण मतलब कि तलवार का दोष गुण विचार करने वाले वाले ऐसे जानकार हैं कि जो तलवार अच्छा है या बुरा है वो बोल सकते हैं। तो वैसे ही राजा बोले, अरे वाह, ये तो बहुत अच्छी बात है, तो आप मेरे सभा में रह जाओ और आप राज्य में जितने सारे तलवार बनते हैं ना, आप सबका लक्षण विचार करना है ना। तो वह से तब से ब्राह्मण राजा के दरबार में रह गए और एक बहुत ही भारी भरकम तनख्वाह उनको मिलने लगे। वो हर रोज़ क्या करते थे, तलवारों को वो परीक्षा निरीक्षण करते थे और कहते थे ये तलवार अच्छा है, वो तलवार खराब है। उनका जो काम है वो कहते थे ये बहुत ही कठिन काम है। तो वो कितने सारे तलवारों को वो ऐसे ही जांचते, कभी वो उल, उल्टा के पलटा के देखते थे, तो कभी वो सूंघ के भी देखते थे, और जहाँ तक वो सूंघ लेते थे उसके बाद वो अपना जो विचार है वो बहुत जल्दी बोल देते थे। तो लेकिन एग्जैक्टली उनका जो ये विचार, विचार करने का या उनका जो जाँच करने का जो नियम था ना, वो लेकिन बहुत ही आसान वाला था। क्या था पता है? ऐसा था कि तलवार को जहाँ तक उनके सामने लाया जाता था, तब वो सूंघने पे ही जाते थे। और जहाँ तक वो सूंघने जाते थे, अब जो लोग तलवार बनाए हैं ना, वो सारे अपना अपना जो मार्क है, वो मार्किंग वो वहाँ पर ड्रॉ कर देते थे, अपने तलवार के ऊपर वहाँ पर वो फोर्ज कर देते थे। और जहाँ तक ये सूंघने गए तो वो सूंघ सूंघने सूंघने के जो सूंघने के चक्कर में वो क्या करते थे, वो उस मार्क को आइडेंटिफाई करने की कोशिश करते थे। और जहाँ तक वो ये मार्क को आइडेंटिफाई कर लेते थे तो उनको पता चल जाता था भाई किसने उनके पास ये तलवार भेजा है। हो सकता है कि वो इंसान उनको बहुत ही खातिर करता हो, उनको खाना खिला के पिला के खुश रखता था खुश रखता हो, या उनको बहुत सारे खूब सारे पैसे देते थे, है ना। ये आ, तो ऐसा अगर किसी आ, कि, कि, किसी का अगर ऐसा तलवार उनके पास आ जाता तो वो बहुत खुश होके कहते, अरे ये तो बहुत अच्छा तलवार है भाई, एकदम मिजाज खुश खुश करने वाला तलवार है, इसका तो कीमत हज़ार रुपए होगा। और जिनके ऊपर वो गुस्से में थे, मतलब जो उनको क्या कहते हैं, जो, जो उनको जो उनको खुश रखने के लिए एक्स्ट्रा ऊपर से उनको पैसा नहीं देते थे, तो ऐसे जो हैं, ऐसे अगर किसी का तलवार आए, वो चाहे जितना भी अच्छा बना ले, वो उन, उनके पास से तो वो पास होके नहीं जा पाता था। वैसे तो कुछ भी हो जाए वो तो उसको आगे ही नहीं बढ़ने देते थे। तो ऐसा अगर कुछ आ गया, ऐसा अगर कोई तलवार आ गया उनके पास, अरे भाई तब तो वो कह देते, ए कितना घटिया तलवार है यार, ये तलवार बनाया है या हसुआ बनाया है यार, हैं ये तलवार बना है। तो ऐसे ही कितने अच्छे अच्छे कारीगर हैं जो कितने अच्छे तलवार बना के लाते, लेकिन ये विचार करके कहते ये तो एक दो रुपए का भी तलवार नहीं है भाई। इनमें से ही ये रिजेक्शन वाले जो ग्रुप है, इनमें ही एक उस्ताद कारीगर था और जो अपना जी जान लगाकर बहुत अच्छे से तलवार बनाते थे। और जब भी वो बना के लाते, ये Ashilakkhan PANDIT है ये ना कर देते, फटकार देते। तो एक दिन क्या हुआ, आखिरकार इतनी बार इतनी बार रिजेक्शन के बाद ना वो कारीगर सही में गुस्से में आ गए।
और वो क्या किया पता है? एक तलवार बनाया, तेज तरार तलवार, सबसे उम्दा तलवार वो बना लिए। और उसके बाद उसके चारों तरफ़ ना उसके आ, उसके ऊपर अच्छे से लाल मिर्च जो पाउडर होता है ना, सूखी लाल मिर्च की जो पाउडर है वो अच्छे से लगा दिए उसमें। अब वो लेके अब वो लेके गया और Ashilakkhan PANDIT को वो डाल दिए देने के लिए, बोल दिए। तो पंडित ने क्या किया, बहुत ही बेकार मन से उन्होंने बोला फिर से क्या करके लाया रे? बोल के वो क्या किया, जहाँ तक वो अपना नाक लगा के उसको सूंघने गया तो सोचो क्या हुआ, उसके नाक में के अंदर तो मिर्ची का जो चूड़ा था वो चला गया और जहाँ तक चूड़ा गया तो क्या हुआ, हैचो आछू। <laughs> तो जहाँ तक ये उन्होंने छींका, उसके साथ ही उनका जो नाक है ना वो कट के दो भाग हो गया। तुरंत चारों तरफ़ खलबली मच गई। कोई कहा अरे पानी ला रे पानी ला, कोई कहने लगा अरे वैद्य को बुलाओ, वैद्य को बुलाओ। अरे तो तब तक तो वो तलवार बनाने वाला जो उस्ताद कारीगर था वो तो लंबे लंबे पैर में पैर, पैर से वो अपने घर तक तो वो दौड़ के भाग गया। और इधर Ashilakkhan PANDIT का क्या हुआ, वो तो गया बहुत, वो तो बहुत ही विपता में चला गया। क्यों? पहले तो उसका नाक कट गया, ऊपर से जब भी वो बाहर आते तो सारे लोग उसको चिढ़ाने के लिए कहते, अरे देखो देखो कटे हुए नाक वाले पंडित जी आ रहे हैं। तो बेचारा अभी किसी को मुँह दिखाने लायक ही नहीं बचा। वो राजसभा में भी ना जा पाए और अपना नौकरी भी ना कर पाए। उनको देखते ही लोग क्या पूछते हैं पता है, तलवार कैसा था? तो आज के लिए यहाँ तक ही। आ, Sukumar Ray की एस राय राय महाशय का लिखा हुआ ऐसे ही छोटे छोटे कहानियाँ लेके मैं फिर वापस आऊँगी आप लोगों के पास हर सोमवार सुकुमार। तो ये जो सेगमेंट है इसका नाम है सुकुमार समग्र। मैं कोशिश करूँगी उनके लिखे हुए जितने सारे कहानियाँ मेरे पास हैं या मैं जुगाड़ कर सकती हूँ आप लोगों के साथ शेयर करने के लिए। आ, तो आज यहाँ तक ही, टाटा।